क्या sultan 2 में Salman Khan नहीं दिखेंगे wrestler के कैरेक्टर में? और कौन है वो South industry का काफी पॉपुलर एक्टर जो बन सकता है sultan 2 में विलन? इन तमाम सवालों का जवाब मैं आपको दूंगी हमारे इस वीडियो में, तो लास्ट तक बने रहें हमारे साथ। हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका Bollygrad Studioz में। तो चलिए दोस्तों, वीडियो की शुरुआत करते हैं। आज हम बात करेंगे sultan 2 के ऊपर। जैसा कि हम लोग जानते हैं, sultan 2 एक अपकमिंग सीक्वल मूवी है जो बेस्ड है स्पोर्ट्स रोमांस के कॉन्सेप्ट पर, और इस मूवी के लिए फैंस काफ़ी लंबे समय से इंतज़ार कर रहे हैं। इसलिए फैंस हमेशा जब Salman Khan किसी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर लाइव आते हैं या फिर प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हैं तो उनसे सवाल ज़रूर करते हैं कि आखिर sultan का सीक्वल कब आएगा। फाइनली Salman Khan ने इस मूवी को लेकर अपनी चुप्पी तोड़ दी है। उनका कहना है कि वो जल्द ही इस मूवी को फैंस के बीच लाने वाले हैं और इसकी शूटिंग को भी इसी साल के एंड में शुरू कर सकते हैं। साथ ही उन्होंने अपने फैंस के लिए ये डायलॉग भी कहा कि sultan को बस एक ही आदमी हरा सकता है, वो है खुद sultan. और उनके इस स्टेटमेंट को सुनकर उनके फैंस काफ़ी एक्साइटेड और मोटिवेटेड हो गए sultan 2 के लिए। अगर हम बात करें इस बार sultan 2 में Salman Khan हमें कैसे लुक में दिखने वाले हैं, तो बॉलीवुड के गलियारों से ये खबर आ रही है कि Salman Khan इस बार हमें एक कोच की भूमिका निभाते हुए नजर आएंगे। जी हाँ, sultan 2 में Salman Khan अपनी बेटी के कोच के तौर पर दिखेंगे और मैं आपको बता दूं उनकी बेटी का किरदार हमें अलाया एफ निभाते हुए दिख सकती हैं। साथ ही इस बार वो हमें मूवी में काफ़ी रेसलिंग के साथ मूव्स और फाइट सीन्स करते हुए भी नजर आएंगी। अब Salman Khan और अलाया की बाप बेटी की जोड़ी क्या कमाल दिखाती है बॉक्स ऑफिस पर, ये तो sultan 2 के रिलीज के बाद ही पता चलेगा। तो दोस्तों, आपको याद ही होगा इस मूवी के प्रीक्वल में हमें कोई बॉलीवुड एक्टर विलन की भूमिका में नहीं दिखा था, पर अब की बार ऐसा नहीं होने वाला है। इस बार हमें प्रकाश राज इस मूवी में विलन का रोल निभाते हुए दिखेंगे। साथ ही मैं आपको ये बता दूं कि उनकी सीधी टक्कर होगी Salman Khan से और वजह होगी उनकी बेटी। उनकी बेटी को ओलंपिक्स में वो नहीं जाने देंगे, जिस वजह से Salman Khan और प्रकाश राज में भिड़त होती है। आप सभी कितने एक्साइटेड है sultan 2 के लिए, हमें कमेंट में बताना बिल्कुल मत भूलिएगा। फिलहाल इस वीडियो में आज के लिए बस इतना ही। मुझे यानी अपर्णा वत्स को दीजिए इजाजत। अगर ये वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक और शेयर करना बिल्कुल ना भूले। साथ ही हमारे चैनल Bollygrad Studioz को भी सब्सक्राइब करें।